नमस्कार मित्रों, मैं doctor Alok Chantia AIRO-NDF channel पर आपका स्वागत करता हूँ। और आज मैं बात करने जा रहा हूँ उस सबसे ज़्यादा सामान्य रूप से प्रयोग किए जाने वाले शब्द ट्रेन की, जिससे हमारा बचपन होकर गुजरा है। छुक छुक करती, धुआँ उड़ाती जाती अपनी रेल, बिना टिकट का बड़े मज़े का कैसा सुंदर खेल। खेलते हुए न जाने इस भारत में कितने बच्चे बड़े हो गए हैं, कितने घरों में अपने घर से ही ट्रेन की सीटी की आवाज़ सुनकर लोगों ने यह जान लिया है कि समय क्या हुआ है। कितने लोगों ने यह जाना है कि कौन सी ट्रेन इस समय प्लेटफॉर्म पर आ गई है। लेकिन इसी ट्रेन के विस्तार में जब अठारह में बम्बई से थाने के बीच ट्रेन का सफ़र भारत में शुरू हुआ तो आज न जाने कितना लंबा जाल, नब्बे हज़ार किलोमीटर का एक लंबा जाल फैल चुका है, जो विश्व में सबसे ज़्यादा पैसेंजर ट्रेन चला रहा है, गुड्स ट्रेन चला रहा है। लेकिन एक सच यह भी है कि 1980 से लेकर आज तक करीब 31 बड़ी ट्रेन दुर्घटनाएँ हो चुकी हैं, जिसमें ना जाने कितने लोगों की मृत्यु हुई है, कितने लोग बेघर हो गए हैं, कितने अपंग हो गए हैं। और उसी में सबसे महत्वपूर्ण घटना जो अभी हाल में हुई है उड़ीसा के बालासोर में, जिसमें कोरामंडल एक्सप्रेस और यशवंतपुर एक्सप्रेस मालगाड़ी, ये तीन ट्रेनें इस तरह से आपस में टकराईं कि उसमें आधिकारिक रूप से 288 लोगों के मृत्यु की बात कही गई, 1000 से ज़्यादा घायल की बात कही गई। और ऐसी स्थिति में एक सामान्य व्यक्ति के जीवन में यह बात ज़रूर उभरती है कि आखिर क्या कारण है कि ट्रेनें टकरा जाती हैं, क्या कारण है ट्रेनें चलाते कैसे हैं जो इस तरह का एक्सीडेंट हो जाता है, जबकि आज डिजिटल इंडिया का युग चल रहा है। इसीलिए आज यह वीडियो एक्सीडेंट से ज़्यादा इस बात को समझाने का प्रयास है कि वास्तव में हम आप यह समझ सकें कि ट्रेन चलती कैसे है। अठारह में जब ट्रेन चली थी तो वह भाप के इंजन से चलती थी। उसके बाद डीजल का इंजन आया, इलेक्ट्रिक इंजन आए। जब शुरू में ट्रेन चलती थी तो कोई भी ट्रेन के लिए जो सिग्नल होते थे उसे सीमाफोर सिग्नल कहते थे, जिसमें आपने देखा होगा कि जब ट्रेन रुकती थी तो एक व्यक्ति या लाइनमैन एक गोल छल्ला बड़ा सा लेकर ड्राइवर के पास जाता था, वहाँ पर उस छल्ले को देता था, उस गोले को देता था, उससे एक लेता था। फिर वह स्टेशन मास्टर के कमरे में आते थे और वहाँ एक मशीन रखी रहती थी और फिर वह गोला उसमें डालते थे और इस तरह से लाइन क्लियर होती थी। यह सीमाफोर सिग्नल प्रणाली थी। लेकिन अब सीमाफोर सिग्नल प्रणाली समाप्त हो चुकी है, इंटरलॉकिंग सिग्नल प्रणाली है। अर्थात अब स्टेशन मास्टर अपने ऑफिस में एक पैनल के सामने काम करते हैं। इस इलेक्ट्रॉनिक पैनल पर खुलकर साफ-साफ दिखाई देता रहता है कि ट्रेन अगर पटरी पर खड़ी है तो वह पैनल पे दिखाई देता है, वह पैनल लाल रहेगा। अगर ट्रेन की पटरी खाली है तो दिखाई देगा कि वह हरी है। और इस आधार पर स्टेशन मास्टर या सुनिश्चित अपने कमरे में ही कर लेते हैं कि उनका ट्रैक खाली है कि नहीं खाली है। और यह ट्रैक उनके क्षेत्र की जितनी लंबाई होती है उस तक के पैनल को प्रदर्शित करती है। इस पैनल को और स्टेशन मास्टर का संबंध कंट्रोल रूम से होता है, जहां एक कंट्रोलर बैठता है। जब कोई ट्रेन आने वाली होती है, मान लीजिए ट्रेन 101 आनी है, तो स्टेशन मास्टर कहता है फ़ोन पर कंट्रोलर से train number 101 up from Lucknow to Barabanki, और उधर से कंट्रोलर उस नंबर को दोहराता है। फिर इसके बाद एक प्राइवेट नंबर की बुकलेट होती है, या एक विशेष तरह की बुकलेट होती है जिसमें तरह-तरह के नंबर लिखे रहते हैं। और जब स्टेशन मास्टर यह कहेगा कि train number 101 up from Lucknow to Barabanki private number 42, तो कंट्रोलर भी इस बात को दोहराते हैं। अगर लाइन क्लियर होनी है तो वह प्राइवेट नंबर अपना बताएंगे और इन दोनों प्राइवेट नंबर को वो अपनी प्राइवेट जो बुकलेट होती है उस पर काट लेते हैं, जिससे यह सुनिश्चित हो जाता है कि इस स्पेसिफिक प्राइवेट नंबर पर ट्रेनों को चलाने का आदान प्रदान हुआ था। अगर ट्रेन कैंसिल है तब भी कंट्रोलर के साथ बात होती है और प्राइवेट नंबर का आदान प्रदान होता है। कोई भी बात कंट्रोलर से बिना किए नहीं होती और उसमें प्राइवेट नंबर का बहुत महत्व होता है। जब कंट्रोलर के द्वारा प्राइवेट नंबर मिल जाता है तब स्टेशन मास्टर अपने यहाँ के पैनल पर जो बटन लगे हैं उनके द्वारा लाइन को क्लियर करते हैं। जिस लाइन को क्लियर करते ही सिग्नल और पटरियां अपने आप समायोजित हो जाती हैं। कहने का तात्पर्य यह है कि अगर ट्रेन को स्टेशन से गो थ्रू जाना है, मतलब स्टेशन पर नहीं रुकना है, तो हरी सिग्नल्स जल जाएंगे और उसी के अनुरूप जितने भी पॉइंट होंगे ट्रेन की पटरी के वो आपस में अपने आप जुड़ जाएंगे हरी जलते ही। लेकिन अगर ट्रेन को रुकना है तो जैसे ही होम सिग्नल के बाद का सिग्नल रेड हो जाएगा, क्योंकि होम सिग्नल के बाद पहला सिग्नल होता है स्टार्टर, दूसरा होता है एडवांस स्टार्टर, ये तीन तरह के सिग्नल होते हैं, वह लाल रहेंगे। तो जब ट्रेन जैसे ही रुकने के संकेत की होगी तो जब लाल सिग्नल होगा तो जितने भी पटरी के जुड़ने वाले पॉइंट हैं वो अलग-अलग हो जाएंगे ताकि ट्रेन की गति ना हो सके। इस तरह से इंटीग्रेटेड सिस्टम है जिसमें अगर सिग्नल ग्रीन है तभी पटरियां समायोजित होंगी।
अब होता क्या है कि जब भी कोई ट्रेन चलती है या ट्रेन स्टेशन पर आती है तो उसे सबसे पहले जिस सिग्नल का सामना करना पड़ता है उसे कहते हैं होम सिग्नल। होम सिग्नल अगर ग्रीन है तभी ट्रेन जो है वह स्टेशन के अंदर आएगी। अगर ग्रीन नहीं है तो लाल है तो वह स्टेशन पर नहीं आ सकती है, वह पर्याप्त दूरी पर खड़ी रहेगी। अगर किसी ने सिग्नल के नियमों का पालन नहीं किया तो रेलवे विभाग में मेमो दिया जाता है। तरह तरह के मेमो होते हैं, S F eleven, S F five, S F five removal from service, S F eleven जो होता है वो लोगों से उनके एक्सप्लेनेशन मांगे जाते हैं और उसके आधार पर उनके इंक्रीमेंट रोके जाते हैं, उनके प्रमोशंस रोके जाते हैं अगर उनकी गलती निकलती है तो। तो जो सबसे पहला सिग्नल एक ड्राइवर और को दिखाई देता है वह होम सिग्नल होता है। यदि होम सिग्नल रेड है तो वह गाड़ी स्टेशन के अंदर नहीं लाएगा, जब ग्रीन होगा तभी वो लाएगा। पीला भी हो सकता है। आप जब सिग्नल देखते हैं तो उसमें तीन लाइट दिखाई देती है। एक सिग्नल अगर पीला है तो उसका मतलब है काशन, मतलब सावधानी पूर्वक आगे बढ़ें। अगर लाल है तो रुकना है, ग्रीन है तो जाना है। आपने देखा होगा कि कोई भी ट्रेन में एक ड्राइवर होता है, पीछे गार्ड होता है। जब भी कोई ट्रेन चलेगी तो ड्राइवर और गार्ड यह सुनिश्चित करते हैं, पहले हरी झंडी के द्वारा सुनिश्चित करते थे, अब ग्रीन लाइट के द्वारा, कि अंतिम डिब्बा और इंजन पूरे पूरे स्टेशन पर आए और पूरे पूरे स्टेशन से बाहर गए। जब भी स्टेशन से गाड़ी जाती है आप देखते होंगे कि ड्राइवर एक ग्रीन लाइट दिखाता है, फिर गार्ड भी ग्रीन लाइट दिखाता है, जो यह सुनिश्चित करता है कि ट्रेन पूरी है और आप इसे चला सकते हैं। लेकिन इसके साथ साथ एक पॉइंट और भी होता है कि जब गाड़ी स्टेशन पर आती है तो वह उसी रफ्तार से नहीं आती है, क्योंकि ट्रेन की दो रफ्तार होती हैं, एक सैंक्शनड स्पीड और एक बुक्ड स्पीड। सैंक्शन स्पीड यह है कि पटरी जिस रफ्तार के लिए बनाई गई, मान लीजिए 120 किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार से पटरियां बनी हैं, लेकिन बुक्ड स्पीड क्या है, 70 किलोमीटर की रफ्तार से है। तो जब मेन पटरी पर, किसी भी रेलवे स्टेशन पर जब आप जाते हैं तो आपको कई पटरियां दिखाई देती हैं। एक पटरी वह होती है जिस पर आकर गाड़ी खड़ी होती है, जिसे प्लेटफॉर्म पर जिसे लूप लाइन कहते हैं। दो पटरियां आपने देखा होगा जिस पर गाड़ियां आती हैं जाती हैं, इन्हें अप लाइन और डाउन लाइन कहते हैं। इस पे सीधे तौर पर गाड़ियां दौड़ती हैं अगर ग्रीन सिग्नल्स हैं।
तो जब भी कोई व्यक्ति गाड़ी चला रहा है तो उसकी बुक्ड स्पीड और सैंक्शनड स्पीड का ध्यान रखता है, लेकिन जब वह स्टेशन के करीब पहुंचेगा, क्योंकि स्टेशन के करीब पहुँचने पर होम सिग्नल के बाद इंटरचेंज पॉइंट से उसे लूप लाइन में जाना है तो वहाँ पर ट्रेन की स्पीड 15 किलोमीटर प्रति घंटा के रफ्तार से होती है। क्योंकि कई बार स्टेशन पे कुछ लोग आते जाते पलटते और तेज़ रफ्तार के कारण दुर्घटना हो सकती है, इसलिए ट्रेन की स्पीड निर्धारित है, अधिकतम 30 किलोमीटर प्रति घंटा की रफ्तार से वो अंदर आ सकती हैं। लेकिन जब यह ट्रेन अंदर आती है तो ड्राइवर यह सुनिश्चित करता है कि ट्रेन प्लेटफॉर्म के फाउलिंग मार्क्स के बीच में पूरी पूरी आ गई। फाउलिंग मार्क क्या है? आप जब किसी स्टेशन पे जाइए तो जहाँ पर आगे और पीछे की तरफ के जो सिग्नल्स लगे हैं उनके बीच में एक सफ़ेद क्षैतिज पट्टी आपको दिखाई देगी। ये क्षैतिज पट्टी के बीच में ही कोई भी ट्रेन पूरी आकर खड़ी होती है। क्यों खड़ी होती है? क्योंकि ट्रेन के इन फाउलिंग मार्क्स के बीच में खड़े होने पर यदि पीछे से कोई दूसरी ट्रेन आ रही है तो उसके लड़ने की संभावना आपस में ज़ीरो हो जाती है। इसलिए सबसे पहली शर्त क्या है ट्रेन की, कि वह होम सिग्नल का पालन करें। हो सकता है कि होम सिग्नल पर आकर लाल बत्ती हो, ड्राइवर काफ़ी देर खड़ा रहे, तो वहाँ पर होम सिग्नल के नीचे एक फ़ोन लगा रहता है जिससे ड्राइवर स्टेशन मास्टर से बात करता है और स्टेशन मास्टर के इंस्ट्रक्शंस के हिसाब से यदि सिग्नल ख़राब है तो भी गाड़ी को आगे बढ़ाता है, और अगर उसको निर्देश नहीं है तो वह गाड़ी तब तक वहाँ खड़ी रखेगा जब तक स्टेशन मास्टर निर्देश ना कर दें कि गाड़ी को अंदर लाओ। जब गाड़ी अंदर आ जाती है तो वह फाउलिंग मार्क के पास खड़ी होगी और स्टार्टर, जो होम सिग्नल के बाद दूसरा सिग्नल स्टेशन पे मिलता है उसको स्टार्टर सिग्नल कहते हैं। और जैसा कि नाम से प्रदर्शित है कि कुछ क्षण विशेष, एक मिनट, दो मिनट, पाँच मिनट तक कोई ट्रेन रुकने के बाद सबसे पहली बार आप देखते होंगे कि सिग्नल पीले रंग का जलता है। पीले का मतलब है कि सतर्क हो जाइए, सावधान हो जाइए। तात्पर्य यह है कि ड्राइवर, गार्ड, पैसेंजर सभी ये जान लेंगे अब ट्रेन चलने वाली है। उसके बाद सिग्नल ग्रीन होता है। ग्रीन का मतलब है कि आप आगे बढ़ सकते हैं। एक निर्धारित गति से ही, जैसे आने के लिए 15 किलोमीटर प्रति घंटा, ऐसे एक निर्धारित गति से ही आप स्टेशन छोड़ भी सकते हैं। और एडवांस स्टार्टर के स्टार्टर के बाद, सॉरी, स्टार्टर सिग्नल के बाद दूसरा सिग्नल जो बाहर, सबसे बाहर होता है, उसे एडवांस स्टार्टर कहते हैं। अगर वह ग्रीन है तो इस बात का संकेत है कि अब आपके लिए लाइन पूरी तरह साफ है। और दूसरा स्टेशन जो आमतौर पर तीन सात, पाँच, सात किलोमीटर दूरी पर होता है। रेलवे में यह व्यवस्था है कि हर पाँच, सात किलोमीटर पर एक स्टेशन बनाया जाए। कई स्टेशन ऐसे होते हैं जहाँ ट्रेन नहीं रुकती, लेकिन स्टेशन यह होता है कि कभी हॉट एक्सल के कारण गाड़ी में समस्या आ जाए, इंजन में समस्या आ जाए, तो स्टेशंस में थोड़ी थोड़ी दूर पर स्टेशंस पर ट्रेनों को सहायता पहुंचाई जा सके। कई बार हार्ट एक्सल हार्ट एक्सल में गाड़ी चलते चलते पहिया गर्म हो जाते हैं, पहिया टूट जाते हैं, तो वो गाड़ियाँ आगे फिर नहीं बढ़ पाती हैं। कभी कभी ऐसा होता है कि सी ब्लॉक स्टेशंस भी होते हैं, यहाँ पर ना स्टेशन मास्टर्स होते हैं, ना कोई व्यक्ति होता है, केवल एक हट की तरह बना होता है जहाँ पर सिग्नल्स दिखाकर केवल उस गाड़ी को पास किया जाता है। यह स्टेशंस वह होते हैं जो बहुत दो स्टेशन जिनके बीच दूरी ज़्यादा हो रही है उनके बीच में यह सी ब्लॉक स्टेशंस बना दिए जाते हैं और यह सब इसीलिए बनाए जाते हैं कि स्टेशन की सुरक्षा रहे। अब बात आती है कि जब कोई गाड़ी चलती है तो उसकी स्पीड निर्धारित रहती है, बुकड स्पीड आप जान गए, आप सैंक्शनड स्पीड जान गए, गाड़ी जब आती है जाती है। ऐसी स्थिति में बालासोर कांड जो हुआ जिसमें ट्रेन का एक्सीडेंट हुआ, उसमें बालासोर से 27 किलोमीटर दूर जाकर जिस तरह से एक्सीडेंट हुआ, उसमें जो कोरामंडल एक्सप्रेस जा रही थी वह पूरे रफ्तार पर अपने लाइन पर जा रही थी। जो मैंने आपको बताया मेन लाइन होता है उस पर गाड़ी दौड़ती रहती है, लेकिन अचानक कोरामंडल एक्सप्रेस को रास्ते भर में जो सिग्नल ग्रीन दिखाकर, आपको मैंने बताया कि हर तीन किलोमीटर पर सी ब्लॉक स्टेशन होता है, सात किलोमीटर पे छोटे छोटे स्टेशंस बनाए जाते हैं, जब आपने ट्रेन में सफ़र किया देखा होगा। तो जब कोरामंडल एक्सप्रेस दौड़ कर जा रही थी तो अचानक उसने देखा कि सिग्नल्स बदल रहे हुए हैं और कोरामंडल एक्सप्रेस 120 किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार से चलती है। ऐसी स्थिति में कोरामंडल एक्सप्रेस पावर ब्रेक लगाने पर भी आसानी से तुरंत नहीं रुक सकती और ऐसी स्थिति में इस बात की जांच होनी चाहिए कि जिस मालगाड़ी से ट्रेन टकराई उसके जो इंटरचेंज पॉइंट थे वह ऐसे कैसे समायोजित हुए थे जो उस लाइन पर कोरामंडल एक्सप्रेस जा सकी जिस पर कि मालगाड़ी खड़ी थी। अब 120 किलोमीटर की रफ्तार से चलने वाली गाड़ी जाकर मालगाड़ी से टकराई। मालगाड़ी से टकराने के कारण उसके कुछ डिब्बे दूसरी मेन लाइन, हमेशा जानिए दो मेन लाइन होती है, एक को अप मेन लाइन कहते हैं, एक को डाउन मेन लाइन कहते हैं। दूसरी लाइन मेन लाइन पर गिर गई और उधर से यशवंतपुर एक्सप्रेस आ रही थी जिससे टकरा गए और वह दुर्घटना हुई। इसका सबसे बड़ा यक्ष प्रश्न ये है, जबकि अभी जो रिपोर्ट आई है खुद रेलवे ने जारी किया है कि अब तक पिछले जुलाई 2022 से अब तक 11,000 बार सिग्नल फेल हो चुके हैं।
लेकिन सिग्नल फेल होने की स्थिति में भी एक स्थिति यह होती कि ड्राइवर्स को मेमो दिया जाता है। आपको मैं बताऊँ कि जब कोई भी ट्रेन स्टेशन छोड़ती है तो ड्राइवर को मेमोज मिलते हैं। मेमो क्या मिलते हैं? जिस पे लिखा रहेगा कि ट्रिपल वन ऑब्लिक फाइव से लेकर वन वन सिक्स फाइव तक आपको चालीस किलोमीटर की रफ्तार से चलना है। ये क्या चीज़ है? ये मेमो ये है कि जब आप ट्रेन में चलते हैं तो आप बाहर देखें, जो खंभे लगे रहते हैं, खंभे पे एक नंबर लिखे रहते हैं। आप आज के बाद देखिएगा, वो नंबर किलोमीटर दर्शाते हैं। और इस मेमो में बताया जाता है कि 111 किलोमीटर के पाँचवें खंभे से लेकर 116वें किलोमीटर के पाँचवें खंभे तक आपको 40 किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार से चलना है। और ऐसे मेमोज कहीं पे लाइन बन रही होती है, कहीं लाइन गड़बड़ होती है, कहीं पॉइंट्स कमज़ोर होते हैं, उसके हिसाब से मेमो दिए जाते हैं ताकि ट्रेन सुरक्षित जा सके। ऐसी स्थिति में ट्रेन पे एक्सीडेंट होने की संभावना कम होती है। अब अगर सिग्नल फेल हो रहे हैं, जैसा कि मैंने आपको बताया, हो सकता है कि लाइनें इंटरलॉकिंग के कारण जुड़ गई हों, लेकिन सिग्नल ऑन ना हो रहा हो। तो सिग्नल अगर ऑन नहीं है तो फिर मेमो मिलना चाहिए था। मेमो नहीं है तो फिर वॉकी टाकी अब दिए जाते हैं। स्टेशन मास्टर को या कंट्रोलर को, ड्राइवर को तुरंत इन्फॉर्म करना चाहिए था कि वो सिग्नल काम नहीं कर रहे हैं, अपनी गति धीमी करो। दूसरा ये है कि लूप लाइन में जिसमें मालगाड़ी खड़ी थी, उसमें कोरामंडल एक्सप्रेस जाने का मतलब ये है कि सिग्नल्स कहीं ना कहीं प्रभावित किए गए थे और जिसके कारण एक्सीडेंट हुआ, क्योंकि इंटरलॉकिंग में सिग्नल बदलने के साथ ही इंटरचेंज पॉइंट भी सेट हो जाते हैं, अपने आप नहीं सेट हो सकते हैं, जो एक बड़ी बात है। और यही कारण है कि आज के दौर में हर व्यक्ति को यह जानना चाहिए कि जब इंटरलॉकिंग इंटीग्रेटेड पद्धति है और लाइनें तभी बदल सकती हैं, लाइन तभी दूसरी लाइन से जुड़ सकती है जब सिग्नल भी उसके साथ बदल जाएँ, तो फिर यह एक्सीडेंट कैसे हुआ। और अगर यह एरर अपने आप हो रही है तो इसका अध्ययन किया जाना चाहिए। मैं समझता हूँ कि आज आप द्वारा इस बात को समझा गया होगा कि ट्रेन चलती कैसे है और उस ट्रेन के माध्यम से ट्रेन अकेले नहीं चलती है, ट्रेन ड्राइवर और गार्ड के द्वारा ट्रेन संयोजित होती है, ड्राइवर और गार्ड के माध्यम से स्टेशन मास्टर कनेक्शन में रहते हैं और स्टेशन मास्टर से कनेक्शन में रहता है कंट्रोलर।
जो बराबर बताता है कि उसके जोन में, उसके मंडल में गाड़ी कहाँ, किस तरह से, किस स्थिति में है। और प्राइवेट नंबर जो सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ है, जब भी आप जान लीजिए कोई भी मामला हो, जैसे कोई कंट्रोलर कह रहा है वो गाड़ी को जिस स्टेशन पर वह रुक नहीं सकती, वो कह रहा है रोक दो, तो अक्सर स्टेशन मास्टर कहते हैं कि आप हमें अपना प्राइवेट नंबर दे दीजिए, क्योंकि प्राइवेट नंबर एक बहुत बड़ी चीज़ है। प्राइवेट नंबर एक्सचेंज होने का मतलब ये हो जाएगा कि कंट्रोलर के आदेश पर वह ट्रेन गलत स्टेशन पर रोकी गई। यही कारण है कि जल्दी कोई प्राइवेट नंबर का उपयोग नहीं करता है। इस मामले में भी आपको यह देखना चाहिए कि कोई भी स्टेशन पर कोई गाड़ी आएगी, कोई जाएगी, तो तब तक नहीं जाएगी जब तक स्टेशन मास्टर कंट्रोलर के साथ प्राइवेट नंबर एक्सचेंज नहीं कर लेगा। प्राइवेट नंबर की एक बुकलेट होती है जिसमें प्राइवेट नंबर लिखे होते हैं, ऐसे ही एक बुकलेट कंट्रोलर के पास होती है। तो जब इतनी अच्छी व्यवस्था है कि ट्रेन ऐसे रुक नहीं सकती, ऐसे जा नहीं सकती, ड्राइवर और गार्ड सुनिश्चित करते हैं ट्रेन पूरी है, और इंटीग्रेटेड सर्किट में सिग्नल्स के जुड़ने के बाद इंटरचेंज पॉइंट स्वयं जुड़ जाते हैं, तो फिर कोरामंडल एक्सप्रेस जैसी दुर्घटना क्या सिर्फ तकनीकी त्रुटि है या वास्तव में किसी के द्वारा आपराधिक षड्यंत्र करते हुए इंटरचेंज पॉइंट को बदलकर गलत जोड़ा गया और इस तरह के एक्सीडेंट को कारित किया गया? इसकी जांच होनी चाहिए। लेकिन हर व्यक्ति को जानना चाहिए कि ट्रेन चलना एक बहुत ही सुनियोजित और सुरक्षित प्रक्रिया है, जिसमें हमने आपको हर बिंदु बताया है और उस बिंदु के आधार पर आप समझ सकते हैं कि ट्रेन कितनी सुरक्षित तरह से चलाई जाती हैं और हम कितनी सुरक्षित तरह से यात्रा करते हुए ये बात कहते हैं कि छुक छुक करती धुआं उड़ाती जाती अपनी रेल, बिना टिकट का बड़े मज़े का कैसा सुंदर खेल। यहाँ तक कि ट्रेन में अगर कोई आपको विपत्ति दिखा दे, आपदा, तो ट्रेन में आप तुरंत जंजीर खींच सकते हैं, वैक्यूम खोल सकते हैं और गाड़ी रुक सकती है। लेकिन उसके बाद ट्रेन एक्सीडेंट हो रहा है तो इसकी गंभीर जांच होनी चाहिए। लेकिन यह वीडियो सिर्फ इसलिए है कि हर भारतीय जान सके ट्रेन चलती कैसे है। अगर आपको यह वीडियो समझ में आता है तो दूर तक ले जाइए, ताकि हम सब यह जान सकें, समझ सकें कि ट्रेन हवा में नहीं चलती है, नियम से चलती है और व्यवस्थित चलती है। नमस्कार।